दोस्तों, भारत देश बहुत सारे विशेषताओं के लिए मशहूर है। हमारे देश में काफ़ी सारे खाद्य पदार्थ हैं जो यहाँ की एक विशेषता है। देश में विविध प्रकार के मौसम पाए जाते हैं, विविध प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, फसल पाई जाती है। हमारी संस्कृति दुनिया में सबसे भिन्न है। ऐसे ही हमारे देश के मसाले भी काफ़ी पसंद किए जाते हैं पूरी दुनिया में। rai से लेके अजवाइन तक, hing से लेके गरम मसाले तक, हल्दी, laung, dalchini, tejpatta, इलायची, जीरा, मिर्ची और बहुत सारे मसाले हैं जिनका उत्पादन भारत में होता है। इन्हें भारत के लोग भी रोज़ के खाने में प्रयोग करते हैं और इनकी, इनका निर्यात भी किया जाता है। हल्दी हमारे देश से सबसे ज़्यादा निर्यात होती है। तो ऐसे ही कुछ मसालों की बात करेंगे, इनके क्या फ़ायदे हैं वो जानेंगे। अगर बात करें laung और kali mirc की, तो ये मसाले कफ की समस्या से मुक्ति दिलाते हैं। दोनों कफ प्रतिरोधक है, शरीर में कफ को समाप्त करते हैं। सुबह चाय में डाल के या रात में सोने से पहले अगर आप kali mirc और laung का सेवन करते हो तो स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। इन दोनों में से किसी एक को तेल में डालकर दीपक जलाया जा सकता है पूजा के समय। इससे घर का वातावरण अच्छा रहता है। अब जानते हैं hing के बारे में। hing का फ़ायदा क्या है? hing खाने से तनाव कम होता है। hing पित्त और वात को नियंत्रित करता है। दोपहर के भोजन में नियमित रूप से hing का प्रयोग करना चाहिए। hing से क्रोध भी कम होता है। अब जानते हैं जीरा और dalchini के बारे में। ये दोनों ही मुंह की समस्या और पित्त को नियंत्रित करते हैं। जीरे का प्रयोग दोपहर के भोजन में और dalchini का प्रयोग रात के भोजन में करना उत्तम होगा। tejpatta तेज सुगंध और ऊर्जा पैदा करता है। इसका प्रयोग रात के भोजन में करना अच्छा होगा। धूप की तरह इसका प्रयोग किया जाए तो वातावरण शुद्ध होगा। शाम के समय tejpatta जला के इसका धुआं किया जाए तो घर से नज़र दोष दूर होता है। हल्दी से भी आप नज़र दोष से बच सकते हैं। ये एक अद्भुत मसाला है। हल्दी जो है वो हम रोज़ के खाने में उपयोग करते हैं। इसमें विषरोधक क्षमता पाई जाती है। भोजन में नियमित रूप से प्रयोग करने से आरोग्य की प्राप्ति होगी। हल्दी खाने से शरीर शुद्ध होता है। हल्दी लगाकर के स्नान करने से त्वचा की समस्या नहीं होती।
और अब बात करते हैं laal mirch के बारे में। ये मसाला स्वाद ग्रंथियों को ठीक रखता है और ऊर्जा बढ़ाता है। इसके प्रयोग से स्वाद ग्रंथि ठीक रहते हैं। तो दोस्तों, ये थी जानकारी मसालों के बारे में। हमारे देश में जो विविध प्रकार के मसाले पाए जाते हैं उनके बारे में ये थोड़ी सी जानकारी थी। उनके हमें क्या फ़ायदे होते हैं, उनसे हम हम अपना आरोग्य कैसे स्वस्थ रख सकते हैं, इसके बारे में मैंने बताया। क्या आपको ये सारे फ़ायदे पहले से पता थे? अगर पता थे तो मुझे कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताना। और अगर आपको ऐसे ही और किसी टॉपिक के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो भी कमेंट सेक्शन में बताना। हमारे देश के जो मसाले हैं वो पूरी दुनिया में बहुत पसंद किए जाते हैं। इसीलिए भारत से सबसे ज़्यादा जो निर्यात होता है वो है हमारे मसाले, और इसमें भी हल्दी का निर्यात सबसे ज़्यादा होता है। और ये भी बताना, क्या आपने ये सारे मसाले खाए हैं? खाए तो होंगे, क्योंकि भारत में रोज़ ही खाने में ये कम ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं या इनका उपयोग किया ही जाता है। तो दोस्तों, क्या आपको ये जानकारी पसंद आई है? मुझे प्लीज़ बताना और मेरा चैनल सब्सक्राइब भी करना। धन्यवाद।